दोस्तों, हैप्पी रिपब्लिक डे। 26 जनवरी का ऑफर है जीरो लॉस ऑप्शन ट्रेड पे। तो यहां से आप अपनी फाइनेंशियल दुनिया के रूल्स बना सकते हैं और आपकी शर्तों पे आपकी जिंदगी चलेगी अगर आप ध्यान दें। आज हम बात करेंगे कि इस क्वार्टर में हम कैसे स्टडी करें कि कौन से स्टॉक सबसे अच्छे हैं और किसमें आपको पैसा लगाना चाहिए। हर एक क्वार्टर में, जैसे दिसंबर क्वार्टर अभी खत्म हुआ है तो म्यूचुअल फंड और एफआईआई ने अपनी पोजीशन बदली होगी, तो उस वक्त आपको स्टडी करना चाहिए कि कौन कौन से stocks है जो म्यूचुअल फंड ने अभी खरीदे हैं। तो जब हम stocks बोर्ड में म्यूचुअल फंड खरीद देखते हैं तो हमको ट्रेंड लाइन की लिंक सामने नजर आती है। आप उसको क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे दिखता है कि अभी म्यूचुअल फंड होल्डिंग में जो चेंज आया है उसमें सबसे ऊपर नाम sapphire foods का है, फिर रेड गेन ट्रेवल टेक्नोलॉजी है, आंध्रा पेपर है, RBL bank, VR VRL logistics और gmm pfaudler लिमिटेड। अब हमको बाकी चीजें क्या देखनी होगी इसमें, सफायर को आप देख रहे हैं 57 का पीई है, तो वहां जाके देखना होगा हमको कि फूड में वैसे जनरली पीई बहुत ज्यादा होता है, तो उसमें ये रिजनेबल हो तो फिर हम फूड में भी अपनी कोई होल्डिंग बनाएंगे। रेड गेन ट्रेवल टेक्नोलॉजी 120 का पीई है, आंध्रा पेपर 5.7 का पीई, ये रिजनेबल है लंबे समय के लिए भी। आरबीएल बैंक 12 का पीई है, वीआरएल लॉजिस्टिक्स 24 का पीई है और gmm pfaudler यहाँ पे 44 का पीई है। क्लिक करके हम यहाँ पे देखना चाहेंगे कि sapphire foods का ओवरऑल सीन क्या है। 9 का स्ट्रेंथ, 1 का opportunity, 2 weakness, 0 threats. All time chart हम देख लें कि किस लेवल पे खड़ा है, बाजार के प्रेशर से कितनी सेलिंग आ रही है वो भी हम समझें, और एक पुराना जो सपोर्ट है उसको कहीं तोड़ा तो नहीं है, नहीं, ये सपोर्ट लेवल से काफी दूर है। और यहाँ पे 10 स्ट्रॉन्ग बाय दिखा रहे हैं। साथ में नीचे जाके देखते हैं तो सीधे हमको नजर आता है कि अभी अभी एफआईआई की होल्डिंग बढ़ के 17% हुई है और म्यूचुअल फंड की होल्डिंग तो अच्छी खासी बढ़ रही है लगातार। तो यहाँ पे आप अपनी पोजीशन बनाएं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर यह ध्यान रखना कि ये सेक्टर ऐसा है जो छोटा सेक्टर है, तो आप अपना बहुत बड़ा पैसा किसी एक ऐसे सेक्टर में डाल के रख दें तो फिर आपको उतना रिस्क अपेटाइट होना चाहिए। आंध्रा पेपर है, आरबीएल बैंक है, वीआरएल लॉजिस्टिक्स है, gmm pfaudler है। अब जैसे ये लास्ट वाला हमने देख लिया, बाकी आपको देखना है जनरल इंडस्ट्रियल सेक्टर से है gmm pfaudler, पंद्रह सौ साठ रुपए, 1560 का शेयर है, 9 और 4 की स्ट्रेंथ अपॉर्चुनिटी है, 3 का वीकनेस, थ्रेट 0 है। हम लोग यहाँ पे जाके इसका ऑल टाइम चार्ट देखते हैं, हमको नजर आता है कि हाँ ये सपोर्ट तोड़ने को तो नहीं है, अभी सपोर्ट से काफी दूर है, जो अल्टीमेट सपोर्ट हम इसका देखते हैं वहां से ये ऊपर गया, 3 स्ट्रॉन्ग बाय यहाँ पे नजर आ रहे हैं हमको। बाकी ये पैरामीटर एनालिसिस भी आप तसल्ली से पढ़ सकते हैं, तो एनुअल रेवेन्यू, नेट प्रॉफिट कितना बढ़ा है, ये सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है।
मैं थोड़ा जल्दी चलूंगा, बाकी चीजें आपको अपने से देखनी होगी। एफआईआई की होल्डिंग 19% हुई है, एकदम से उछाल आया है। म्यूचुअल फंड की होल्डिंग एकदम से उछाल खा के 3% से 8% हुई है। ये बड़ी अच्छी बात हो सकती है दोस्तों, जहां पे आप अपनी पोजीशन बना सकते हैं। तो ऐसी पोजीशन बनाने के बाद में आ, आप अगर इस क्वार्टर के लिए एक एक वीक की गैप से इन stocks को उठाना शुरू करें और पहले अपने फंड पे काम कर लीजिए कि कितना फंड है आपके पास, तो आप कभी धोखा नहीं खाएंगे। ठीक है, तो ऐसे आप स्टडी लगातार करते रहेंगे। मैं आपको कई तरीके से यहाँ पे स्टडी करने को कहता हूं। अगर आपको ये देखना है कि इनमें सबसे ज्यादा सस्ता शेयर कौन सा है, तो पीईटीटीएम को क्लिक करके आप देख सकते हैं कि जिस, जिसका पीई रेशो कम कम हो, तो यहाँ पे Inox Leisure, restaurant brands, Nuvoco, Zomato ये नजर आ रहे हैं। अगर book price to book value ratio की बात करूं तो यहाँ पे हमको ये India Bull Housing Finance, Orient Paper, Punjab National Bank ये नजर आ रहे हैं, है ना। तो यहां से आप पता कर सकते हैं। अब सस्ता होना के साथ एक और चीज है, अच्छा भी होना चाहिए। तो इसीलिए म्यूचुअल फंड होल्डिंग आपको वो चीज दिखाएगी कि सस्ते के साथ वो अच्छा है कि नहीं है। और कंपनी की साइज की अगर बात करें तो हम मार्केट कैपिटल को देख सकते हैं। तो यहाँ पे एचडीएफसी है सबसे बड़ा, बजाज फाइनेंस है, फिर मारुति सुजुकी है, टाइटन कंपनी है, ओएनजीसी है। उनको भी आप देखते चले जाएंगे कि price to book value ratio HDFC का 2.6 है, बजाज फाइनेंस का 8 का पीई रेशो है, जो कि बजाज फाइनेंस जैसी कंपनी के लिए थोड़ा रिजनेबली माना जाएगा, पर ये बहुत सेंसिटिव है, प्राइस में सेंसिटिव कंपनी है, तो ध्यान रखना है, उतार चढ़ाव बहुत जल्दी से आते हैं। तो आपको यहाँ देखने को भी मिलेगा कि कहाँ तो इसने आठ हजार रुपए के आसपास कहाँ ही बनाया था और कहाँ ये 5400, 5600 के सपोर्ट के आसपास आ चुका है। फिर भी नीचे जाके इंस्टीट्यूशन का क्या हाल है वो देखना बहुत जरूरी है। 16% की अभी भी एफआईआई की होल्डिंग है और म्यूचुअल फंड की होल्डिंग तो लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो टुकड़े टुकड़े में ऐसे शेयर को खरीदना भी काम का हो सकता है। लेकिन दोस्तों एक दूसरा नजरिया था, मेन चीज अब इस क्वार्टर के लिए बेस्ट स्टॉक तो हमारे यहाँ ही पे आएंगे जब हम यहाँ क्लिक करके फिर से अपना ये देखें कि इस क्वार्टर में सबसे ज्यादा क्या खरीदा गया। तो Sapphire Food, RBL Bank, VRL Logistics और gmm pfaudler, ये पर्सनली हमारी तरफ से प्रेफरेंस रहेगा इन चार शेयर्स का। आप लगातार बने रहें हमारे साथ, सीखते रहें। हर दिन चलते बाजार में 2 से 3 वीडियो आते हैं जो लाइव मार्केट में स्ट्रॉन्ग इंडेक्स और स्ट्रॉन्ग स्टॉक के बारे में आपको बताते हैं। आपने सब्सक्राइब कर ही लिया होगा, शेयर कर लिया होगा, अपना एक ग्रुप बना लिया होगा। और जो भी कोर्सेज आप ग्राफी से लेना चाहें आप ग्राफी पे जाके भी देख सकते हैं। ग्राफी का स्टोर आप यहाँ पे देख लेंगे और रिगी का भी प्लेटफॉर्म आप देखेंगे जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप stocks में हमारे साथ अकाउंट खुलवा के आप 24/7 हमारी टीम का सपोर्ट पा सकते हैं। साथ में फ्री ऑफ कॉस्ट सीखते भी रहेंगे, पैसा भी बनाते रहेंगे। डरने की बात नहीं है, ये आपकी चॉइस नहीं है, आपके लिए असेंशियल है कि आप इन्फ्लेशन को हराना चाहते हैं तो stock market में ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। Thank you very much, bye.